Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ bedmi puri और aloo ki sabji की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ का पूरा दाल ली है, इसे मैंने पानी में दो घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। इसके बाद एक जार में वन इंच अदरक के टुकड़े, दो तीन हरी मिर्च, हाफ टेबल स्पून जीरा, हाफ टेबल स्पून सौंफ, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च powder, one four table spoon garam masala powder, half table spoon जीरा पाउडर, वन फोर टेबल स्पून हींग और हाफ टेबल स्पून अजवाइन ऐड कर देंगे। इसके बाद हम इसमें भिगोई हुई दाल ऐड कर देंगे और इसे पीसकर इसका दरदरा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर दाल जो है वो पीसकर तैयार है। अब हम इसे साइड में रख देंगे और एक बाउल में लगभग डेढ़ कप आटा लेंगे। यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा लिया है। इसमें लगभग हाफ कप सूजी ऐड कर देंगे। इसके बाद इसमें हाफ टेबल स्पून या स्वादानुसार नमक और टू टेबल स्पून बेसन ऐड करके इसे अच्छे से मिला देंगे। इसके बाद हम इसमें मोयन के लिए लगभग चार बड़े चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने घी को अच्छे से पिघला लिया है। अब हम इसे अच्छे से हाथ से मसल कर मिला लेंगे, जिससे कि जो घी है और आटा है वो अच्छे से मिल जाए। तो यहाँ पर यह अच्छे से मिल चुका है। इसके बाद हम इसमें पिसी हुई दाल ऐड कर देंगे। तो अगर आप चाहें तो आटे में मोयन के लिए तेल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी यूज़ करने से इसमें ज़्यादा खस्तापन आता है। इसके बाद इसमें टू टेबलस्पून कसूरी मेथी लेंगे और इसे हाथ से अच्छे से क्रश करके डाल देंगे। इसके साथ ही इसमें टू टेबलस्पून धनिया के पत्ते डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर कलर के लिए हाफ टेबलस्पून हल्दी पाउडर ऐड कर सकते हैं, इससे आटे में बहुत ही अच्छा कलर आता है। मैं यहाँ पर नहीं ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको पहले दाल और आटे को अच्छे से मिलाकर गूँथ लेना है और जब यह अच्छे से मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, तब हम इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपको पानी जो है वो हल्का गुनगुना यूज़ करना है। तो अब इसे अच्छे से गूँथ कर इसका एक सॉफ्ट आटा बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आटा पूरी तरीके से रेडी है और यह अभी थोड़ा सॉफ्ट है क्योंकि हमने इसमें सूजी ऐड की है, तो सेट होने के लिए रखने पर एक्स्ट्रा पानी सोख कर लेगी। तो दस से पंद्रह मिनट के लिए इसको सेट होने को रख देंगे और तब तक एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल गरम करेंगे। इसके बाद हम इसमें हाफ टेबल स्पून जीरा, हाफ टेबल स्पून राई, एक से दो तेज़ पत्ता और वन टेबल स्पून कुटा हुआ सौंफ, धनिया और अजवाइन ऐड करके इसे लो फ्लेम पर तीस से चालीस सेकंड तक भून लेंगे।
लो फ्लेम पर भूनने से मसाले जल्दी जलेंगे नहीं, जिससे इसका फ्लेवर सब्जी में अच्छे से आएगा। तीस से चालीस सेकंड के बाद हम इसमें एक लाल मिर्च, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक इंच अदरक के लच्छे डालकर इसे अच्छे से पका लेंगे। तो इसे लगभग एक मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। इसके बाद इसमें हाफ टेबलस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करके इसे अच्छे से मिला देंगे। और इसके साथ ही इसमें लगभग टू टेबलस्पून बेसन ऐड करके इसे अच्छे से भून लेंगे। भुने हुए बेसन का स्वाद सब्जी में बहुत ही अच्छा आता है और यह ग्रेवी को गाढ़ा करने में भी हेल्प करता है। तो लगभग दो से तीन मिनट में मीडियम फ्लेम पर बेसन अच्छे से पक जाएगा। इसके बाद हम इसमें दो से तीन चम्मच पानी ऐड कर देंगे, जिससे कि बेसन जो है वह जले नहीं। इसे अच्छे से मिला देंगे। फिर हम इसमें दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। और इसके साथ ही वन फोर टेबल स्पून नमक ऐड कर देंगे, जिससे कि टमाटर जो है वह अच्छे से पक जाए। इसके बाद हम इसमें हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर ऐड करके इसे अच्छे से मिला लेंगे और टमाटर के सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो टमाटर है वह अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें उबले हुए आलू ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आलू को हाथ से ऐसे ही तोड़ लिया है, आप चाहें तो चाकू से भी काट कर डाल सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिला देंगे। इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। आप ग्रेवी को जितना गाढ़ा रखना चाहते हैं उसी के अकॉर्डिंग पानी को ऐड करिए। तो यहाँ पर मैं पहले दो कप पानी ऐड कर रही हूँ। उसके बाद हम इसे अच्छे से मिला देंगे, जिससे कि हमें पता चले कि ग्रेवी गाढ़ी है पतली। तो यहाँ पर ग्रेवी थोड़ा गाढ़ी लग रही है और अभी हमें इसे दस से पंद्रह मिनट तक पकाना है। तो मैं इसमें वन कप पानी और ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से मिला देंगे और गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे। तो यह देखिए सब्जी में जब उबाल आने लगे तब हम इसमें वन फोर टेबल स्पून हींग, हाफ टेबल स्पून अमचूर और वन टेबल स्पून कसूरी मेथी को हाथ से ऐसे क्रश करके डालकर अच्छे से मिला देंगे। और इसके बाद हम इसमें वन फोर टेबल स्पून गरम मसाला ऐड करेंगे। इसे भी अच्छे से मिला देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे ढककर दस से बारह मिनट तक पका लेंगे। तो लगभग दस मिनट के बाद हम ढक्कन को हटा देंगे। तो आप देख सकते हैं सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आया है और यह थोड़ा गाढ़ी भी हो गई है। तो अब हम इसमें वन टेबल स्पून या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे
और दो से तीन चम्मच बारीक कटे हुए हरी धनिया के पत्ते ऐड कर देंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट तक और पका लेंगे। इसके बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और सबसे लास्ट में एक कलछी में एक से दो चम्मच देसी घी गर्म करेंगे। उसमें तीन चार अदरक के लच्छे और हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिला देंगे और इसे डालकर सब्जी में तड़का लगा देंगे। तो देसी घी का स्वाद सब्जी में बहुत ही अच्छा आएगा। तो लीजिए हमारी aloo ki sabji रेडी है। अब हम फटाफट से पूरियाँ भी बना लेंगे। तो ये देखिए आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है और ये आप देख सकते हैं कि यह थोड़ा टाइट भी हो चुका है। अब हम इसे एक बार थोड़ा सा गूँथ लेंगे। फिर हम इसकी छोटे से नींबू के बराबर लोई तोड़कर निकाल लेंगे और इसे हाथ से ऐसे रोल कर लेंगे। इसके बाद हम इसे बेल लेंगे। तो इसके लिए हम ऊपर से थोड़ा सा तेल डाल के अच्छे से फैला देंगे और इसे फ्लैट करते हुए हल्के हाथ से पूड़ी बेल कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ज़्यादा पतली पूड़ी नहीं बेलना है। तो यह देखिए पूड़ी बनकर रेडी है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो इसके लिए एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और उसमें पूड़ी डाल देंगे। तो यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप पूड़ी ऐड करें तो गैस की फ्लेम हाई होनी चाहिए, लेकिन जैसे ही पूड़ी हल्की से फूलने लगे गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिए और इसे मीडियम फ्लेम पर ही गोल्डन ब्राउन होने तक पका लीजिए। तो ये देखिए एक तरफ से पक चुकी है, इसे पलट कर दूसरे तरफ से भी गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। तो ये दोनों तरफ से अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे और ऐसे ही बाकी की पूरियाँ भी तलकर तैयार कर लेंगे। तो आप भी इस bedmi puri की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए।